बालों के प्रॉब्लम किसे नहीं होती है बालों के प्रॉब्लम हर किसी को कभी न कभी अपनी लाइफ में जरूर फेस करना होता है तो इसी प्रॉब्लम से जुड़ी हर समस्या का इलास लेकर के मैं आई हूँ आज के वीडियो आपके लिए काफी यूजफूल है और काफी इंट्रेस्टिंग है यह जानने के लिए कि आप अपने हेर से जुड़ी किसी भी प्रॉब्लम को कैसे दूर कर सकते हैं तो आपके हेर जैसे भी हो, नॉर्मल हो, ड्राइ हो या फिर ओईली हो किसी भी टैप्स के हेर हो आज के एह वीडियो आप जरूर देखें ताकि आप अपने समस्याओं सो निजात पा सकें आज के वीडियो देखने से पहले अगर आप वीवर्स फॉर्स टाइम है हमारे चैनल के तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड घंटी के बटन को भी जरूर दबा दे ताकि आपको मेरे वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकें आज क्या ये वीडियो सुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से ऐसे टिप्स और ट्रिक्स हैं जिससे हम अपने बालों की समस्याओं को दूर कर सकते हैं तो लेट्स गेट स्टाटेट गाइज अगर आप परिशान है थिन हेर से तो आप ये वाला उयल यूज करें इसके लिए आपको चाहिए नारियल का तेल रौ नारियल का तेल इसमें डालेंगे हम 5-6 कलियां लैसून की और इसको हम करेंगे हीट माइक्रोवेब है तो माइक्रोवेब में हीट कर लें और तो गैस पे आप तवे के ऊपर रखे इस्टील की कटोरी में फिर इसको हीच करें इसको आपको माइक्रोवे में 20 सिर्फीट करना है 20 सिकन के बाद इसको निकाल लेना है और जब यह हलका ठंडा हो जाए फिर हम इसमें अब एड करेंगे अनियन को कद्दू कस कर लेना है और अनियन का जूस निकाल लेना है इस तरह से चन्नी से चान के और आप इसमें 2 चमच के करीब अनियन का जूस मिक्स कर देंगे यह देखे यह ओयल हमारा रेडी हो गया है ये oil आपके बालों की thinness को खतम कर देगा और आपके बालों को मोटा और घलना बनाएगा ये oil आप हफ़ते में दो से तीन बार यूज कर सकते हैं और आप देखेंगे कि दो हफ़ते बाद ही काफी फरक आपके बालों में नजर आएगा आपकी जो थिनने से वो चीजे खतम होंगी और आपके बालों में थिकने साएगी, मोटा पन आएगा तो इस तरह से आप लगा लें बालों में, अगर रात को लगाएं तो सबसे बेस्ट है गाइज अगर आपके हेर में ग्रे या वाइट हेर की प्रॉब्लम है तो ये वाला उयल यूज करिए, आपके ग्रे और वाइट हेर की प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगे हम डालेंगे सबसे पहले मस्टर्ड उयल जितनी बालों की लेंद है उसके हिसाब से आप लेंगे सारे ओयल को ताकि आपके बालों में अच्छी तरह से लग जाए मस्टर्ड उयल हमने ले लिया, अब इसमें हम एड करेंगे कैस्टर उयल कैस्टर उयल हमने एड कर लिया और अब जो अगली चीज है वो हम एड करेंगे नीबू तो इसमें अब हमको एड करनी है नीबू नीबू को अच्छे से इसमें निचोल लें एक नीबू इसमें अच्छी तरह से आप निचोल लें अब हमारा ये ओयल बन करके रड़ी हो गया है अब ये ओयल जब आप अपने हेयर स्पेल लगाएंगे हपते में टू डेज तो आपके हेयर बहुत ही लॉंग और बिल्कुल जड से काले हो जाएंगे जो आपके हेयर ग्रे हो रहे हैं या फिर वाइट हो रहे हैं उस प्रॉब्लम से आपको चुटकारा मिर जाएगा तो आप इसको हफते में दो बार यूज करें और अपने बालों को काला और लंबा बनाएं दोस्तों पेसे लाइक करें शियर करें अपने ट्रेंड में अट देज़बूक इस्टाग्राम पे अड़ नेस्ट एपनी वडियो के साथी मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए अपना पूल सारा ख्याल लगें बाबाए दोस्तों लेकिया अपराट